सुसाइड से पहले मलाइका अरोड़ा के पिता ने किसको किया आखिरी फोन? एक्ट्रेस की मां ने किया खुलासा। मलाइका अरोड़ा और अमृता के परिवार के लिए इन दिनों बहुत ही दुखद घड़ी है। हाल ही में उनके पिता अनिल मेहता का निधन हो गया। ये घटना बुधवार सुबह करीब 9 बजे के आसपास हुई। खबरों के मुताबिक अनिल ने छठी मंजिल से कूदकर आत्महत्या की है। इस समय उनका परिवार गहरे सदमे में है। बांद्रा पुलिस अभी भी इस मामले की गहराई से जांच कर रही है। अनिल मेहता की मौत के बाद पुलिस ने अब तक केवल मलाइका अरोड़ा की मां का बयान लिया है। मलाइका के पिता की बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया था और अब उस रिपोर्ट के नतीजे भी सामने आ गए हैं। इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट के अनुसार पोस्टमार्टम रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि मलाइका अरोड़ा के सौतेले पिता अनिल मेहता की मौत कई चोटों के कारण हुई है। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि पुलिस ने फिलहाल यही जानकारी साझा की है। मतलब अब तक की जांच के मुताबिक ये चोटें ही उनकी मौत की वजह है। बात ऐसी है कि बासठ साल के अनिल मेहता ने 11 सितंबर को अपने बांद्रा के आशा मनोर अपार्टमेंट के छठे फ्लोर से कूदकर जान दे दी। वो अपनी पत्नी जॉयस पॉलीकार्प के साथ वहीं रहते थे। जब इस दुखद घटना की खबर मिली, मुंबई पुलिस की टीम तुरंत मौके पर पहुंच गई। अनिल मेहता को तुरंत अस्पताल ले जाया गया, लेकिन अफसोस वहां पहुंचने से पहले ही उनका निधन हो चुका था। बीते दिन जब ये घटना हुई उस वक्त मलाइका अरोड़ा काम के सिलसिले में पुणे में थी। पिता के निधन के एक रात पहले ही अमृता अरोड़ा अपने पेरेंट्स से मिलने पहुंची थी, जहां उन्होंने पेपराजी के लिए खुशी खुशी पोज भी दिए थे। मलाइका के फादर के निधन की खबर सामने आते ही सबसे पहले एक्ट्रेस के एक्स हस्बैंड अरबाज खान उनके घर पहुंचे। इसके अलावा सलीम खान, हेलन, सलमा खान, सीमा सचदेव और सोहेल खान भी उनके परिवार की इस दुख की घड़ी में उन्हें सांत्वना देता दिखाई दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आने के बाद अब उनके पिता का अंतिम संस्कार कर दिया जाएगा। ऐसे ही न्यूज से अपडेट रहने के लिए Wahiyat Talk को सब्सक्राइब जरूर करें।